Dark matter के बारे में ही स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। वो किसी चीज़ से इंटरेक्ट नहीं करता है, किसी भी तरीके की, किसी भी चीज़ से, सॉरी गलत बोल रहा हूँ, किसी भी तरीके की रेडिएशन से इंटरेक्ट नहीं करता है। तो हम उसके बारे में स्टडी कैसे करते हैं, कितना हम इस मैटर के बारे में अभी जान पाए हैं।
तो सबसे पहले मैं Dark matter का इंट्रोडक्शन देता हूँ, फिर मैं इस पर आऊँगा कि मेरा इंटरेस्ट कैसे आया और फिर उसके थोड़े डिटेल्स में जाएंगे। तो बेसिकली Dark matter, मैटर का मैटर का मतलब हम सबको पता है, जो मैटर हम सबके आसपास होता है। अब वो मैटर जो कि डार्क है, dark in the sense black नहीं है बट हमको दिख नहीं रहा है, हम लोग उसको किसी तरीके से अच्छे से ऑब्जर्व नहीं कर पा रहे, वो Dark matter है। तो इसके पीछे की एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है। फ्रिट्ज ज़्विकी नाम के एक एस्ट्रोनॉमर थे और एस्ट्रोफिजिसिस्ट एस्ट्रोनॉमर जो बोले वो बहुत सारी चीज़ों में फील्ड में काम किया उन्होंने। तो फ्रिट्ज ज़्विकी बेसिकली क्या करना चाह रहे थे कि उन्हें, उन्होंने सबसे पहले Dark matter की थ्योरी दी थी। अब ये थ्योरी किस तरीके से आई, हुआ ये कि वो एक्चुअली में गैलेक्सीज की टोटल उनकी वेलोसिटी निकालना चाह रहे थे, या फिर स्पेसिफिकली बोलना चाहूँ वेलोसिटी निकाल रहे थे ताकि वो मास कैलकुलेट कर सके। तो उनका मेन एम था कि कोई भी अलग अलग गैलेक्सीज है उन गैलेक्सीज के मास कैलकुलेट कर सके। अब मास कैलकुलेट करने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका जो नॉर्मल तरीका है कि उससे जो लाइट आ रही है, लाइट आने जो हम लोगों को लाइट मिल रही है वो लाइट के बेसिस पे हम लोग स्पेकुलेट करते हैं कि उसका टोटल मास क्या होगा। दूसरा तरीका रहता है कि उसमें टोटल क्या बोलते हैं जो रेडिएशंस वगैरह निकल रही है या फिर वो जिस वेलोसिटी से मूव कर रहा है उस चीज़ की मदद से उन्होंने दो टेक्निक निकाली बेसिकली कि हम लोग Dark matter को कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं। अब आइडियली क्योंकि हम लोग एक ही गैलेक्सी के मास निकाल रहे हैं दो अलग अलग तरीके से, तो मास बराबर आना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं था। जो दूसरा तरीका था उसको मैं और एक्सप्लेन करता हूँ। एक तरीका तो मैंने बोला कि स्टार्स की जो लाइट आ रही है उसकी मदद से। दूसरा जो तरीका था वो उसकी काइनेटिक एनर्जी जो होती है उसकी काइनेटिक एनर्जी को कैलकुलेट करके भी हम लोग मास निकाल सकते हैं। इसे विरियल्स थ्योरम कहते हैं। तो विरियल्स थ्योरम और नॉर्मल जो स्पेक्ट्रम आ रहा है उसकी मदद से मास निकालने की कोशिश की। आइडियली दोनों के मास बराबर आने चाहिए, बट हुआ ये कि जब उन्होंने कंपेयर किया तो उन्होंने काइनेटिक एनर्जी की मदद से, दैट इज विरियल थ्योरम की मदद से जो मास निकाला था वो बहुत ही ज़्यादा था, बहुत टाइम्स ऑर्डर ज़्यादा था। तो उनको लगा कि ये शायद इस गैलेक्सी में प्रॉब्लम है, तो उन्होंने और भी जगह ये चीज़ देखा, लेकिन सब जगह ये प्रॉब्लम आ रही थी। तो ये कैसे हो सकता है कि एक ही गैलेक्सी के दो अलग अलग तरीके से मास अलग आ रहे हो? तो इससे ही कंक्लूजन निकल सकता है कि जो स्पेक्ट्रल वाला तरीका है, जो रेडिएशन आ रही है उसकी मदद से हम लोगों ने जो मास निकाला है उसमें ऐसे भी कोई मैटर है जो कि बहुत ज़्यादा अमाउंट में है, जो कि रेडिएशन जिनकी नहीं आ पा रही है। अब आज के टाइम पे Dark matter की बहुत सारी थ्योरीज हैं। उस टाइम उन्होंने जब Dark matter की थ्योरी दी थी तो ज़रूरी नहीं है कि वो ऐसा मैटर हो जो हमको नहीं पता, जो स्टैंडर्ड मॉडल के बाहर हो, वो ऐसी भी चीज़ हो सकती है जो हम लोग नहीं देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई ब्लैक होल हो सकता है जिसको हम डिटेक्ट नहीं कर पाए, मतलब बहुत सारे ग्रुप ऑफ ब्लैक होल्स हो सकते हैं, कोई फील्ड स्टार्स के ग्रुप हो सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं।
तो dark matter जब की थ्योरी जब फ्रिट्ज ज़्विकी ने दी थी, तब उस पर इतना ज़्यादा लोगों ने बिलीव नहीं किया था और स्टडी को उतना ज़्यादा कंसिडर नहीं किया था। लेकिन फिर उसमें एक बहुत रिवोल्यूशनाइज चेंज आया, रिवोल्यूशनरी चेंज आया, जब वीरा रूबिन और उनकी कल, उनकी टीम ने जो गैलेक्सीज होती हैं, गैलेक्सीज की वेलोसिटी को कैलकुलेट करने की कोशिश की। कौन सी वेलोसिटी? होता यह है कि गैलेक्सीज में अलग अलग, जैसे ये एक पूरी डिस्क गैलेक्सी है, तो ये अगर सेंटर है, ये अगर हिस्सा सेंटर है, तो जैसे जैसे हम दूर जाते जाएंगे तो सब हर पार्ट की एक वेलोसिटी होगी, उनको वो वेलोसिटी कैलकुलेट करनी थी। अब किसी ने भी अगर नाइन्थ में ग्रेविटेशन पढ़ा हुआ है तो न्यूटन का एक बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है ग्रेविटेशन देने का, F is equal to G M one M two upon R square. नीचे आर स्क्वायर ये बताता है कि अगर डिस्टेंस जैसे बढ़ती जाएगी तो R square inversely proportional to R square में वो फोर्स कम होता जाएगा। अब फोर्स कम होता जाएगा, इसका मतलब ये है कि जो आउटर रीजन में जो प्लैनेट्स या स्टार्स हैं उनकी वेलोसिटी कम होनी चाहिए क्योंकि उन पर फोर्स कम लग रहा है, आर ज़्यादा है, जो पास में उनकी ज़्यादा होनी चाहिए। तो उन्होंने प्लॉट करने की कोशिश की पूरे वेलोसिटी कर्व को। जब उन्होंने वेलोसिटी कर्व प्लॉट किया तो एक्चुअली में वो पूरा कांस्टेंट आ रहा था, जो कि हो ही नहीं सकता, ये कांस्टेंट कैसे आ सकता है। उनको लगा कि मे बी कोई ऑब्जर्वेशनल प्रॉब्लम है, तो उन्होंने बहुत सारी गैलेक्सीज में ट्राई किया, बहुत सारी, सब में रिजल्ट सेम आ रहा था। तो इससे फ्रिट्ज ज़्विकी की dark matter की जो थ्योरी थी वो वैलिडेट हो गई और लोगों ने उसे कंसिडर करना शुरू किया। अब इसमें दो तरीके हो सकते थे, या तो dark matter सही में कुछ एग्जिस्ट करता है जो हम देख नहीं पा रहे हैं, या फिर जो ग्रेविटी की हमारी नॉलेज है वो सही नहीं है। मे बी ग्रेविटी जो प्लैनेट्स लेवल पे काम करती है वो अलग रूल को फॉलो करती है, और जो गैलेक्टिक लेवल पे काम करती है, इतने लार्ज स्केल पे काम करती है, वो एक अलग रूल को फॉलो करती है, जिसको हम लोग मॉन्ड कहते हैं, modified Newtonian gravity. Modified Newton, क्योंकि न्यूटन की ग्रेविटी को हम लोग मॉडिफाई कर रहे हैं इसलिए मॉन्ड कहते हैं। मॉन्ड पे आज भी बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, मॉन्ड के पहले बहुत सारे मॉडल्स हैं जो रूल आउट हो चुके हैं, बट आज के टाइम में कुछ उसके ऐसे स्ट्रॉन्ग मॉडल हैं जिस पे लोग काम कर रहे हैं। At the same time dark matter के भी बहुत सारे मॉडल होते हैं। आ, अब मैं इतने इतने सारे में गिना भी नहीं सकता, like I guess more than fifty models है dark matter के, अलग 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 लोग अलग अलग तरीके से काम कर रहे हैं, जिनमें सबसे फेमस है WIMP, weakly interactive massive particle, then है स्केलर फील्ड dark matter जिस पर अभी मैं काम कर रहा हूँ। स्केलर फील्ड में बहुत सारे कैटेगरीज आती हैं। तो बेसिकली मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि बहुत अलग अलग तरह के dark matter होते हैं जो मॉडल्स हैं, होता एक ही तरह का है लेकिन हम लोग अलग अलग पर्सपेक्टिव से उसको सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं।